Hey guys it's kh4rb here और आज हम बात करेंगे Poco F1 के MIUI 12 update के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको लेटेस्ट जो Poco F1 का MIUI 12 update है वो कब मिलने वाला है, साथ ही साथ जो करंट स्टेटस चल रहा है MIUI 12 का Poco F1 के लिए वो क्या चल रहा है। एंड यहाँ पे मैं बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन के जवाब भी दूंगा कि उन्हें जो एनिमेशन MIUI 12 में देखने को मिलती थी वो Poco F1 के पायलट टेस्टर्स के जो पहले अपडेट रिलीज हुए उनमें क्यों नहीं देखने को मिली। इसी के साथ जो पायलट टेस्टर्स के अपडेट रिलीज हुए हैं MIUI 12 के Poco F1 के लिए उनमें बहुत सारे फीचर्स मिसिंग हैं, तो मैं इसका भी जवाब दूंगा कि आपको वो फीचर्स कब देखने को मिलेंगे। तो बिना किसी देरी के जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं।
Yeah.
तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं जो करंट स्टेटस चल रहा है MIUI 12 का Poco F1 के लिए। यहाँ पे आपको अभी तक दो जो है बीटा के stable update देखने को मिल चुके हैं जो कि मी पायलट टेस्टर्स के लिए थे। यहाँ पे जो आपको पहला MIUI 12 का अपडेट देखने को मिल रहा था Poco F1 के लिए वो आपको अगस्त फिफ्टींथ को देखने को मिला था। बहुत सारे लोगों को उसके बाद धीरे धीरे वो अपडेट मिलना शुरू हो गया था एंड ये अपडेट मी पायलट टेस्टर्स के लिए था। यहाँ पे आपको उस अपडेट में बहुत सारे बग्स एंड बहुत सारे हीटिंग इश्यूज देखने को मिले। सितंबर एक को जो Xiaomi की रिपोर्ट आई थी उसमें पता चला था कि बहुत सारे लोगों ने उन्हें रिपोर्ट किया है कि उनका फ़ोन सिर्फ 15 से 20 सेकंड के वीडियो रिकॉर्डिंग के बाद ही ओवर हीट होना स्टार्ट हो जाता है, उन्हें वार्निंग देने लग जाता है ओवर हीटिंग की। इसके बाद गाइस Xiaomi ने टेंथ सितंबर को एक नया अपडेट रिलीज किया मी पायलट टेस्टर्स के लिए, जिसमें उन्होंने सारी प्रॉब्लम्स को फिक्स कर दिया था जो आपको हीटिंग की एंड जो बग्स देखने को मिल रहे थे पहले अपडेट में। एंड गाइज इसके बाद उन्होंने जो सबसे पहला stable update था जो कोई भी इंस्टॉल कर सकता है, उसके लिए आपको टेस्टर होने की ज़रूरत भी नहीं है, वो रशिया के लिए रिलीज़ कर दिया था लगभग सितंबर फिफ्टींथ को। यहाँ पे आपको stable MIUI 12 देखने को मिल रहा था, लेकिन ये अपडेट सिर्फ अभी तक रशिया में ही रिलीज़ किया गया है। तो गाइज इसके बाद हम बात करते हैं जो आपको MIUI 12 में एनिमेशंस देखने को मिलते हैं वो poco फोन्स में क्यों नहीं देखने को मिलती। तो गाइज इसका सबसे बड़ा मेन रीजन है उनका poco लॉन्चर। तो यहाँ पे जो भी MIUI 12 में एनिमेशन आपको देखने को मिलती है वो MIUI 12 के डिफॉल्ट लॉन्चर में देखने को मिलती है, लेकिन जो poco फोन्स होते हैं उनमें poco लॉन्चर यूज होता है, तो यहाँ पे वो सारे फीचर्स आपको अभी तक देखने को नहीं मिले हैं। लेकिन कंपनी जो है वो poco लॉन्चर 3.0 वर्जन पर काम कर रही है जो कि MIUI 12 के लॉन्चर के ऊपर ही बेस्ड होगा। एंड यहाँ पे आपको इसका अपडेट प्ले स्टोर के थ्रू देखने को मिल जाएगा। ये आपको लगभग अक्टूबर के एंड तक देखने को मिलेगा अपडेट अपने प्ले स्टोर में। एंड इसी के साथ आपके पास वो सारे अमेजिंग फीचर्स आ जाएंगे जो कि आपको MIUI 12 के एनिमेशंस में देखने को मिलते हैं। तो गाइस इसके बाद हम बात करते हैं जो MIUI 12 के साथ बहुत सारे फीचर्स मिसिंग थे वो आपको कब देखने को मिलेंगे। तो गाइस इसका रीज़न ये है कि MIUI 12 में आपको बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं जो कि बहुत ही कमाल कमाल की चीज़ें आपके फ़ोन में करते हैं। एंड वो एक साथ इन सारे फीचर्स को फ़ोन में इसीलिए नहीं डालते क्योंकि इन्हें डालने से पहले इनकी टेस्टिंग करने की ज़रूरत होती है। क्योंकि गाइज अगर उन्होंने stable वर्जन में इन सारे फीचर्स को एक साथ डाल दिया और यहाँ पे उनको कोई मेजर बग देखने को मिल गया तो इससे बहुत ज़्यादा ही लोग एक साथ अफेक्टेड हो जाएंगे। तो इसीलिए वो धीरे धीरे करके फीचर्स डालते हैं अपने ओएस में, उनके एक दो अपडेट के बाद आपको जो और फीचर्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं ताकि उनकी साथ साथ टेस्टिंग भी हो सके और उनके जो बग फिक्सेस है वो भी साथ साथ किए जा सके।
तो गाइस फाइनली मैं बात करता हूं कि आपको MIUI 12 का stable update इंडिया में कब तक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बहुत सारी लीक से हमें पता चला है कि आपको जो MIUI 12 का stable update है वो इंडिया में लगभग थर्ड वीक या फिर फोर्थ वीक ऑफ अक्टूबर में देखने को मिल जाएगा। इसका रीज़न ये है गाइस कि वो अभी भी इसके stable वर्जन पर काम कर रहे हैं जो कि उन्होंने इंडिया में रिलीज़ करना है। यहाँ पे गवर्नमेंट के बहुत सारी ऐप्स को बैन करने के कारण वो इसके एक स्पेशल वर्जन पर काम करें जो कि स्पेशल इंडिया के लिए रिलीज़ किया जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पे आप थोड़ा सा वेट कीजिए एंड आपको MIUI 12 का update जल्दी अपने फ़ोन में देखने को मिल जाएगा। तो गाइज़ अगर आप MIUI 12 के बारे में और कोई भी इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। एंड गाइज अगर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.
Yeah.